दोस्तों 23 जुलाई दिन मंगलवार को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के द्वारा पूर्ण केंद्रीय बजट पेश किया गया और ये सरकार का ग्यारहवां पूर्ण बजट था। इसके पहले जो बजट आया था वो बजट अनुपूरक बजट था, लेकिन ये एक पूर्ण बजट है। इस आम बजट में सरकार ने जो नौ प्राथमिकताएँ गिनाई हैं, अगर उनको देखें तो पहली प्राथमिकता में है खेती में उत्पादकता, दूसरी है रोजगार और क्षमता विकास, तीसरी समग्र मानव संसाधन विकास और सामाजिक न्याय, चौथी है विनिर्माण और सेवाएँ, पांचवी शहरी विकास, छठी ऊर्जा सुरक्षा, सातवीं है अधोसंरचना, आठवीं है नवाचार, शोध और विकास और नौवीं है अगली पीढ़ी के सुधार। तो देखो फ्रेंड्स, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 ये इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद आर्टिकल 112 में भारत के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में निर्दिष्ट किया गया है। वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में, जो कि भारतीय गणराज्य का वार्षिक बजट होता है। तो भारत की आर्थिक प्रगति सही रास्ते पर है। वर्तमान में जो बजट पेश किया गया है उसके मुताबिक जो मुख्य बिंदु हैं उसमें यही है कि भारत की जो आर्थिक प्रगति है वो सही रास्ते पर चल रही है। भारत में जो महंगाई दर है वो चार परसेंट की ओर अग्रसर है और इसे भी ठीक ठाक ही माना जाएगा। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि दुनिया के मुकाबले भारत की अर्थव्यवस्था अच्छी हालत में है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आ, कोई भी व्यक्ति होता है बजट में क्या सस्ता हुआ क्या महंगा हुआ ये जानना उसे बहुत अच्छा लगता है। तो बात करते हैं कि क्या-क्या सस्ता हुआ। तो देखो, मोबाइल फ़ोन पार्ट्स और चार्जर ये थोड़े सस्ते हो गए हैं। इसके अलावा सोलर पैनल और सोलर सेल भी सस्ते हो जाएंगे। सोना चांदी प्लेटिनम भी सस्ता हुआ है क्योंकि इन पर जो इम्पोर्ट टैक्स होता है वो कम कर दिया गया है। 25 आवश्यक खनिज भी थोड़े सस्ते हो गए हैं। कैंसर के इलाज से जुड़ी दवाएं ये भी सस्ती हो गई हैं। महंगे में क्या हुआ है, पीवीसी फ्लक्स बैनर और कुछ दूरसंचार उपकरण जो हैं ये महंगे हुए हैं। तो एग्जैक्टली यहाँ पर देखेंगे कैंसर से जुड़ी तीन दवाओं पर कस्टम ड्यूटी हटाई गई है। एक्सरे ट्यूब और फ्लैट पैनल डिटेक्टर पर भी आयात शुल्क कम कर दिया गया है। दूसरी बात है कि मोबाइल फ़ोन और पार्ट्स, पीसीबी और मोबाइल फ़ोन चार्जर पर कस्टम ड्यूटी पंद्रह फीसदी घटा दी गई है। 25 आवश्यक खनिजों पर सीमा शुल्क नहीं लगेगा अब। सोलर सेल और सोलर पैनल के निर्माण की वस्तुओं पर टैक्स में छूट लगाई गई है। सोने और चांदी पर सीमा शुल्क घटाकर छः फीसदी कर दिया गया है। इससे ज्वेलरी जो है वो सस्ती हो जाएगी। प्लेटिनम पर सीमा शुल्क घटकर अब 6.4 परसेंट कर दिया गया है, यानी कि प्लेटिनम भी काफ़ी सस्ता मिलेगा आपको। मछलियों और अन्य जलजीवों के भोजन पदार्थों पर आयात शुल्क पाँच फीसदी करने का निर्णय लिया गया है। और महंगा क्या हुआ तो पीवीसी फ्लेक्स बैनर का आयात करना अब थोड़ा महंगा होगा। कुछ दूरसंचार उपकरण भी महंगे हो जाएंगे। एक साल से ज़्यादा समय तक रखे गए इक्विटी निवेश महंगे होंगे। टैक्स पंद्रह परसेंट से बीस परसेंट किया गया। एक साल से ज़्यादा रखे गए शेयर महंगे होंगे। टैक्स दस फीसदी से बढ़ाकर बारह दशमलव पाँच फीसदी किया गया। अमोनियम नाइट्रेट पर आयात शुल्क दस फीसदी बढ़ाया गया है। खुद से नष्ट न होने वाले प्लास्टिक महंगे होंगे और आयात शुल्क पच्चीस फीसदी घटाया गया है। ठीक है, तो ये चीज़ें थोड़ी महंगी हुई हैं, कुछ चीज़ें थोड़ी सस्ती हुई हैं। तो।
इस बार के बजट भाषण में वित्त मंत्री ने एंजल टैक्स समाप्त करने और नई कर प्रणाली के तहत कर दरों में बदलाव करने का भी ऐलान किया है। वित्त मंत्री ने पहली बार नौकरी करने वालों को भी राहत दी है। आइए दस बिंदुओं में समझते हैं बजट से जुड़ी खास खास बातें। तो पहला बिंदु है पहली बार नौकरी पाने वालों को तोहफा। सरकार की नौ प्राथमिकताओं में से एक है रोजगार और कौशल विकास। इसके तहत पहली बार नौकरी करने वालों को बड़ी मदद मिलने मिलने वाली है। फॉर्मल सेक्टर में पहली बार नौकरी की शुरुआत करने वालों को एक महीने का वेतन एक्स्ट्रा मिलेगा। यह वेतन डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र यानी कि डीबीटी के जरिए तीन किस्तों में जारी होगा। इसकी अधिकतम राशि पंद्रह हज़ार रुपये होगी, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये तक आपको जो वेतन है ये तीन किस्तों में आपके खाते में भेज दिया जाएगा ताकि आप थोड़ी सी और अच्छे तरीके से अपनी शुरुआत कर सकें। ईपीएफओ में पंजीकृत लोगों को यह मदद मिलेगी। योग्यता सीमा एक लाख रुपए प्रति माह होगी। इससे दो दशमलव एक जीरो करोड़ मतलब दो करोड़ दस लाख युवाओं को फायदा मिलेगा। अगला बिंदु है पीएफ में एक महीने का योगदान सरकार करने जा रही है। तो सरकार रोजगार में प्रवेश करने वाले तीस लाख युवाओं को भी फायदा देने जा रही है। यह फायदा भविष्य निधि यानी कि पीएफ में एक महीने के योगदान के रूप में रहेगा। तीसरा बिंदु है कि एक करोड़ युवाओं को टॉप 500 कंपनियों में 12 महीने की इंटर्नशिप और हर महीने भत्ते भी मिलेंगे। तो एक करोड़ युवाओं को यानी कि 100 लाख युवाओं को जो देश की अच्छी टॉप 500 कंपनियां हैं उसमें इंटर्नशिप करने का मौका मिलेगा और पहली बार उनको छः हज़ार रुपये, फिर हर महीने पाँच हज़ार रुपये उनको जो है स्टाइपेंड के रूप में मिलता रहेगा। यह इंटर्नशिप कितने दिन की होगी? तो बारह महीने की होगी। इसमें युवाओं को कारोबार के वास्तविक माहौल को जानने, समझने और अलग-अलग पेशे की चुनौतियों से रूबरू होने का मौका मिलेगा, यानी कि उनको सीखने का अच्छा अवसर मिलेगा। तो पहले तो आपको छः हज़ार रुपये दे दिए जाएंगे, उसके बाद हर महीने आपको इसमें पाँच पाँच हज़ार रुपये मिलते रहेंगे। नई कर प्रणाली के तहत टैक्स स्लैब में बदलाव किया गया है। नई कर प्रणाली में स्टैंडर्ड डिडक्शन को पचास हज़ार से बढ़ाकर पचहत्तर हज़ार रुपये कर दिया गया है। पारिवारिक पेंशन पर छूट की सीमा पंद्रह हज़ार से बढ़ाकर पच्चीस हज़ार रुपये कर दी गई है। वित्त मंत्री ने कहा कि इन दोनों बदलावों से चार करोड़ नौकरी पेशा और पेंशनरों को फायदा मिलेगा। वित्त मंत्री ने यह भी कहा कि टैक्स स्लैब में बदलाव से दस लाख से ज़्यादा वेतन पाने वालों को सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये की बचत होगी। नई कर प्रणाली में टैक्स स्लैब को इस प्रकार से तैयार किया गया है कि शून्य से तीन लाख रुपए तक जीरो परसेंट, तीन से सात लाख रुपए पर पाँच परसेंट, सात से दस लाख रुपए पर दस परसेंट, दस से बारह लाख रुपए पर पंद्रह परसेंट, बारह से पंद्रह लाख पर बीस परसेंट और अगर पंद्रह लाख से ज़्यादा कमाते हैं तो तीस परसेंट का टैक्स आपको देना पड़ेगा। म्यूचुअल फंड्स या यूटीआई के रीपर्चेज पर अब कोई टीडीएस नहीं लगेगा, ये भी यहाँ पर एक बेनिफिट है। और साथ ही साथ पीएम गरीब कल्याण योजना पाँच साल के लिए बढ़ा दी गई है। तो कहा गया कि जो पीएम गरीब कल्याण योजना है इसको पाँच साल के लिए बढ़ाया गया है। इससे अस्सी करोड़ से अधिक गरीबों को लाभ हो रहा है। रोजगार कौशल प्रशिक्षण के लिए पीएम की पाँच योजनाओं के पैकेज की घोषणा, इससे पाँच साल में चार करोड़ दस लाख युवाओं को लाभ मिलेगा। इन योजनाओं पर दो लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। अंतरिम बजट में हमने विकसित भारत को रोड मैप को देने का वादा किया था।
तो यहाँ पर उसी के तहत यहाँ पर कुछ चीज़ें पीएम गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत दी गई हैं। और मोबाइल फ़ोन और उपकरण सस्ते होंगे, मैंने बताया था आपको कि यहाँ पर जो सीमा शुल्क है उसको घटाया गया है। कैंसर की तीन और दवाओं को पूरी तरह से सीमा शुल्क से मुक्त कर दिया गया है। तो इसके साथ ही x ray tube, flat panel detector में भी सीमा शुल्क घटाने का ऐलान किया गया है। सोने और चांदी पर सीमा शुल्क छः फीसदी और प्लेटिनम पर सिक्स पॉइंट फोर फीसदी घटाया गया है। बिहार की सड़क संपर्क परियोजनाओं के लिए छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए दिए गए हैं, यानी कि बिहार के लिए पिटारा खोल दिया गया है। और बहुत जल्द Patna Purnia expressway, Buxar Bhagalpur expressway, Bodhgaya, Rajgir, Vaishali और दरभंगा सड़क संपर्क परियोजनाओं का भी विकास होगा। बक्सर में गंगा नदी पर दो लेन वाला एक अतिरिक्त पुल बनाने में मदद मिलेगी। बिहार में इक्कीस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए की लागत से विद्युत परियोजनाएं शुरू की जाएंगी। इसमें पिपरैंती में पिरपैंती पिरपैंती में 2400 मेगावाट के एक नए संयंत्र की स्थापना भी शामिल है। बिहार में नए एयरपोर्ट, मेडिकल कॉलेजों और खेलकूद की अवसंरचना का भी निर्माण किया जाएगा। पूंजीगत निवेशों में सहायता के लिए अतिरिक्त आवंटन उपलब्ध कराया जाएगा। और दसवां है कि वित्त मंत्री ने पर्यटन क्षेत्र से जुड़े जरूरी ऐलान किए हैं। उन्होंने महाबोधि मंदिर के लिए कॉरिडोर निर्माण के ऐलान की बात कही है। गया के विष्णुपद मंदिर में भी कॉरिडोर बनाया जाएगा। काशी विश्वनाथ मंदिर के कॉरिडोर जैसे ही होंगे। राजगीर भी बौद्ध और जैन श्रद्धालुओं के लिए महत्वपूर्ण है, तो राजगीर के तीर्थ क्षेत्रों का भी विकास होगा। नालंदा को भी पर्यटन क्षेत्र के रूप में मजबूत करने के लिए वहाँ विकास किया जाएगा। और इसके अलावा वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार आंध्र प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम की प्रतिबद्धताओं को पूरा करने के लिए समन्वित प्रयास करेगी। तो फ्रेंड्स, ये कुछ मुख्य बिंदु हैं और इन्हीं बिंदुओं पर आधारित है बजट। फिलहाल पूरा बजट डिस्कस करने के लिए थोड़ा समय और चाहिए था, लेकिन मुझे लगा कि एक समरी आप लोगों को यहाँ पर बता दी जाए कि बजट में मुख्य रूप से क्या-क्या चीज़ें शामिल की गई हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, सरकार ने कहा है कि मुद्रा लोन में अब 20 लाख की मदद की जाएगी और 3% ब्याज पर छात्रों को लोन मिलेगा, यानी कि जो छात्र लोन होता है उस पर 3% का ब्याज लगेगा। पीएम आवास के अंतर्गत कहा गया कि 3 करोड़ नए घर बनाए जाएंगे। ये भी कहा गया कि 1 करोड़ युवाओं को 1 साल की इंटर्नशिप मिलेगी और देश में 12 नए इंडस्ट्रियल पार्क बनाए जाएंगे। तो ये बजट की मेन हाईलाइट्स हैं। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर लीजिएगा, चैनल पर बार तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।